दोस्तों, Indian renewable energy development agency यानी ireda की बात तो स्टॉक के अंदर आज हमने कुछ गिरावट देखी है। अब इसके पीछे वजह है बाजार में गिरावट, लेकिन इसके बीच में ireda के सीएमडी की तरफ से जो बड़ा बयान दिया गया है उसके काफ़ी मायने, जो इशारा करे कि आने वाले समय में ireda एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है, क्योंकि कंपनी नवरत्न का दर्जा हासिल कर सकती है। तो इसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा कंपनी के क्या निगेटिव और पॉजिटिव पहलू है उसको भी जानेंगे, इसके अंदर कितनी मजबूती है, क्या वाकई में ये प्राइस इस समय फेयर है या फिर ये एक्चुअल में अभी इस समय प्राइस काफ़ी तेज़ है और आने वाले समय इसमें गिरावट की संभावना बनेगी। इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से और क्या लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके हमें इस लेवल पे खरीदारी ireda में करनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम बाजार की बात कर ले तो आज B S E Sensex 71,355 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, 670 पॉइंट की बड़ी गिरावट देखने को मिली, यानी 0.93% की गिरावट थी बीएसई सेंसेक्स में। सुबह शुरुआत तो पॉजिटिव हुई लेकिन बाजार संभल नहीं पाया, बाजार में गिरावट का दौर शुरू हुआ और ये धीरे धीरे बढ़ा। जैसे जैसे समय बीता बाजार में गिरावट का दौर बढ़ा और एक तरफा गिरावट का माहौल बना। आप देख ही सकते हो कि जो गिरावट है वो दिन के लो के आसपास ही रही है, यानी आप समझ सकते हो कि बाजार में ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग का माहौल बना। और बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में गिरावट बाजार के मुकाबले भी ज़्यादा थी, सेंसेक्स के मुकाबले ज़्यादा थी। आप देखो कि 10,425 के स्तर पे 110 पॉइंट की गिरावट हुई, यानी 1.05% बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में भी गिरावट थी। और इसी का नतीजा है कि renewable energy सेक्टर के इस शेयर में भी कुछ गिरावट देखने को मिली। तो देखो कि स्टॉक की शुरुआत 105 पर हुई, लगभग फ्लैट शुरुआत हुई। कल की क्लोजिंग यानी फ्राइडे की क्लोजिंग भी 105 के आसपास ही थी। इंट्राडे में 106 का हाई भी बना, लेकिन जो लो है वो 103 का है और क्लोजिंग भी वहीं पर हुई है 103.90 के आसपास, जहाँ पे 1.14% की गिरावट थी। तो बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में जितनी गिरावट थी उतनी ही गिरावट है, कोई बड़ी गिरावट नहीं है। यानी बाजार संभलेगा तो यहाँ पे शानदार तेजी फिर बन सकती है। अभी फिलहाल स्टॉक इस लेवल पे स्ट्रगल कर रहा है, थोड़ा सा आगे जाने को तैयार है, लेकिन 100 के सपोर्ट को इसने पकड़ा हुआ है। अब आप इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हो, नए साल में 1 जनवरी को स्टॉक 104 के आसपास आया, जहाँ पे 1.8% की तेजी बनी। फिर 2 जनवरी की बात करें स्टॉक की क्लोजिंग 103 के आसपास रही, जहाँ पे 1.1% की गिरावट हुई। 3 जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग 101 के आसपास रही, जहाँ पे 1.6% की फिर से गिरावट हुई, यानी लगातार 2 दिन गिरावट हुई। उसके बाद 4 जनवरी को स्टॉक 104 के आसपास आ गया, 2.6% की शानदार तेजी के साथ में। और 5 जनवरी को ये देख सकते हो कि क्लोजिंग 105 के आसपास रही, जहाँ पे 0.7% की तेजी थी। तो देख सकते हो कि सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। 2 दिन गिरावट हुई 2 और 3 तारीख को, फिर 4 और 5 को हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी, आज फिर से कुछ गिरावट हुई है, लेकिन आप समझ सकते हो ये सब दायरे में हो रहा है। और इसके पीछे वजह है कि इसमें बड़े फंड हाउस इस समय ज़्यादा एक्टिव नहीं है, न तो इसमें खरीदारी हो रही है न ही बिकवाली हो रही है। इसे वॉल्यूम से आपको समझ में आएगा। पिछले एक महीने पहले इसका इलेवन करोड़ का वॉल्यूम था, थ्री करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को भी फोर करोड़ का ही वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। आज दो करोड़ का ही वॉल्यूम लगभग आधा हुआ। इसका मतलब यह है कि लोग इस समय वेट कर रहे हैं, एक नए ट्रिगर का इंतजार कर रहे हैं। तो ये ट्रिगर इसको मिल सकता है। ग्यारह जनवरी को एक देख सकते हो कि यहाँ पे सेमिनार होने जा रहा है गुजरात में, जो वाइब्रेंट ग्लोबल गुजरात समिट शुरू हुआ है, दस से लेकर बारह जनवरी तक ये चलेगा। और इसके अंदर ग्यारह जनवरी को renewable energy सेक्टर के ऊपर एक सेमिनार होने जा रहा है, जिसमें renewable energy सेक्टर से संबंधित सारी कंपनियां, जो इन्वेस्टर हो या फिर फाइनेंसर हो या विश्व के जो बड़े-बड़े जो निवेशक जो इस सेक्टर में निवेश करेंगे, उन सब का सेमिनार होगा और इसमें कुछ बड़े डील साइन हो सकती है। यानी इस सेक्टर में तेज़ी लाने के लिए सरकार जिस तरह से कोशिश करी है, उसके नतीजे के तौर पे यहाँ पे कुछ बड़ा इन्वेस्टमेंट आता हुआ दिखाई देगा, कुछ बड़े प्रोजेक्ट साइन हो सकते हैं। और ऐसे में ireda का रोल बढ़ेगा, क्योंकि ये ग्रीन एनर्जी सेक्टर को प्रमोट करने वाली, उसको सपोर्ट करने वाली, उसको फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली अकेली इकलौती इंडिया की कंपनी है जो पूरी तरह से ग्रीन एनर्जी को ही फाइनेंस प्रोवाइड करती है। तो सीधा फायदा इसको हो सकता है और इसीलिए ग्यारह जनवरी की तारीख बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है ireda के लिए। तो ये आने वाले समय इसका पॉजिटिव इफेक्ट देखने को बिल्कुल हमें मिल जाएगा। दूसरी तरफ देखें तो ireda के सीएमडी प्रदीप कुमार दास ने कहा है कि हम किसी भी प्रकार की कंपटीशन को लेकर बिल्कुल चिंतित नहीं है। उन्होंने कहा है कि आरआई और पीसीएफ के संबंध में धारणा में बहुत अंतर है और इस धारणा के अंतर को हमें कम करना होगा। हम निजी क्षेत्र में भी लगातार काम कर रहे हैं, उसमें भी हमारा निवेश हम करने की कोशिश, वहाँ पे फाइनेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारी सितंबर की ऑर्डर बुक अगर आप देखें तो 77% प्राइवेट सेक्टर बुक है, यानी प्राइवेट प्लेयर को भी हम फंड प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके बावजूद हमारे पास 1.65% ही शुद्ध एनपीए है, हमारा एनपीए काफ़ी कम है। यदि सितंबर के आंकड़ों को ले तो पिछले 36 वर्षों में हमारा क्यूमुलेटिव राइट ऑफ करीब one lakh seven thousand crore रुपए के मुकाबले तो हमारा सिर्फ 203 करोड़ है। यानी हम अपनी क्वालिटी को और हमारी गुणवत्ता को ध्यान रख के काम कर रहे हैं, जिससे हमारा एनपीए काफ़ी कम है और हम प्राइवेट सेक्टर में भी अच्छा काम कर रहे हैं। ireda देश की सबसे बड़ी pure play green finance company है और 36 सालों से काम कर रही है इस मार्केट में, यानी अकेली इकलौती कंपनी है। उन्होंने कहा है कि हमने दो सेक्टर में अपने बिजनेस को इस समय डिवाइड किया हुआ है, जिसमें आप देखें तो हम एक तरफ पीएम कुसुम योजना जो कृषि क्षेत्र को सौर ऊर्जा प्रदान कर रही है, उसमें लगभग एक लाख करोड़ रुपए के अवसर को हम देख रहे हैं और उसमें काफ़ी बड़ा निवेश की संभावना है, जिसमें भारत की जीडीपी में कृषि का बड़ा योगदान है और उसमें हमारा भी योगदान इस सेक्टर को मिलने वाला है। और दूसरी तरफ देखें तो हम आने वाले समय में रिटेल सेगमेंट में एंट्री कर रहे हैं और वहाँ पे भी निवेश को, योजनाओं को तलाश रहे हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट किस तरह से करना है उसको देख रहे हैं।
अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है, प्रदीप दास से पूछा गया कि यदि ireda को नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला तो क्या बदल जाएगा। इस पर उन्होंने कहा कि उन्हें नवरत्न कंपनी का दर्जा मिलने की उम्मीद है। सबसे पहले कंपनी के बारे में धारणा, कंपनी का गुणात्मक आचरण सुधरेगा। हमने इस शेड्यूल में ए रत्न और नवरत्न के लगभग एक साल पहले आवेदन किया था और हमें 27 सितंबर को बी शेड्यूल से ए में अपग्रेड किया गया। इससे पहले हमारी रेटिंग ए ए प्लस से ए स्थिर के लिए अपग्रेड की गई है। इसलिए जिस क्षण रेटिंग में सुधार होगा, पीएसयू पैमाने इस प्रकार गुणात्मक सुधार होगा और निवेशकों के साथ रेटिंग एजेंसियों का भी विश्वास बढ़ेगा। तो हमारी रेटिंग सुधर चुकी है और जल्द ही हमें नवरत्न का दर्जा भी हासिल हो जाएगा क्योंकि हमारी रेटिंग अपग्रेड हुई है। तो कुल मिला के जल्द ही नवरत्न का दर्जा हासिल होगा, ऐसी संभावना व्यक्त की है प्रदीप प्रदीप कुमार दास ने यह भी कहा कि हमारे पास ट्रिपल ए स्थिर रेटिंग है, इससे और सुधार क्या होगा, यानी हमारी जो क्वालिटी, हमारी गुणवत्ता के दम पे हमको उच्च सर्वश्रेष्ठ नंबर मिले, वो हमारा हर कॉरपोरेट प्रशासन मानकों को हम पूरा कर रहे हैं और इसी वजह से हम इस सेक्टर में सर्वोत्तम गुणवत्ता के साथ आगे बढ़ रहे हैं और हमारे नंबर सबसे सर्वश्रेष्ठ है। उन्हें कुल मिला के कह सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस बहुत शानदार, यूनिक है और वाकई में इसको जल्दी ही नवरत्न का दर्जा भी मिल जाएगा। तो कुल मिला के लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ये बहुत ही अच्छा मौका है। यहाँ पे कंपनी के बिजनेस की बात तो लगातार बढ़ ही रहा है, उसमें कोई कमी नहीं आ रहा है, हर साल तेजी से बिजनेस बढ़ रहा है। रिवेन्यू देख ही सकते हो 2019 में जहाँ पे 2020 करोड़ के आसपास था, वो 2020 में बढ़ के 2367 करोड़ तक पहुँच गया और 2021 आते आते ये देख सकते हो कि 2613 करोड़ तक पहुँच गया और 2022 में ये 2859 करोड़ तक पहुँचा, जो 2023 में आते थे 3481 करोड़ तक पहुँच गया। लगातार हर साल हर तेज़ी से हर क्वार्टर में आप देखें तो रिवेन्यू आपको बढ़ता हुआ ही दिखाई देगा। बिजनेस बढ़ रहा है, लगातार बढ़ रहा है और जैसे कि ग्रीन एनर्जी का पोर्टफोलियो बढ़ रहा है, जैसे में इस सेक्टर में निवेश आ रहा है, यह और तेज़ी से बढ़ेगा। प्रॉफिट में भी ज़बरदस्त उछाल है। 2019 में देख लो कि 244 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन 2020 में प्रॉफिट में कमी आई, 214 करोड़ के आसपास है। लेकिन 2021 से फिर रिकवरी शुरू हुई, 346 करोड़ तक पहुंच गया। कोविड काल निकला तो उसमें प्रॉफिट फिर बढ़ना शुरू हुआ। 2022 में ये 633 करोड़ तक पहुंच गया, लगभग डबल हुआ 2021 के मुकाबले 2022 में। उसके बाद में 2023 की बात करें तो सीधा 864 करोड़ तक पहुंच गया और ये 2019 के मुकाबले 3 गुना प्रॉफिट है। और ये बहुत ज़्यादा आंकड़े उत्साहवर्धक है जो इशारा करे कि ये स्टॉक कमाल करेगा अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर ले। शॉर्ट टर्म में भले ही थोड़ा सा दबाव देखने को मिले क्योंकि फिलिप कैपिटल का कहना है कि ये 80 तक भी जा सकता है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो चिंता की कोई बात नहीं। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है, 89% बाय की कॉल है, 11% सेल की कॉल है, यानी 100 में से 89% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। अब एक बार पिवट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 103 का पहला सपोर्ट है जिसके आसपास क्लोजिंग हुई है, सेकंड सपोर्ट 102 का है, इसको टूटा ये तो फिर 100 तक जा सकता है। अच्छी बात यह है कि तीसरा सपोर्ट अभी भी 100 के ऊपर है, गिरावट की संभावना कम दिखाई देगी। अब ऊपर की तरफ चला तो जो पहला रजिस्टेंस है 106 का है, अब इसको पार कर लिया तो 108 तक स्टॉक जाएगा और एक बार 108 को पार किया तो फिर 110 तक जाने की संभावना है और 110 को पार करते ही एक नई तेजी इसमें आ सकती है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसमें आराम से बने रहे, आने वाले इसमें आपको ये मालामाल कर देगा, यानी आने वाले 2-3 सालों में ये 500 का टारगेट आराम से टच कर सकता है। और अगर आप इसको और लंबा होल्ड करें कम से कम 5-10 साल के, तो ये 1000 का टारगेट भी आपको दिखाएगा। सुरक्षित और अच्छा निवेश है, इस सेक्टर में बहुत सारी संभावना है, दाव आपको लगाना चाहिए लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.